नमस्कार, हमारी पंचैत कारेकरम में आपका स्वागत है हमारे आज के महमान है पिछले करीब आठ साल से पंच श्री राजकुमार शर्मा जन्ता की ओर से आज हम उनसे पिछले कारेकाल का हिसाब मांगेंगे हम पूछेंगे कि उन्होंने ऐसा क्या किया कि जंता उन्हें एक बार फिर आशिरवाद दे एक लोगों का मेरे प्रिती बिश्वास था और लोगों का जे प्यार और बिश्वास देखते हुए मैंने वी एक संकलब किया था और कसम खाई थी और उस उड़ पर परमात्मा से मैंने यह गुजारिश की थी यह परमात्मा मेरे को अंदर एक तरी शत्ती परदान करो कि जे का जो बिश्वास है जे जो प्यार है जे बरकरार ही रहे तो उसके बाद हमारी पंचैत के अंदर बहुत सी चुनोतियां थी क्योंकि डूबल्मेंट नाम कया पता ही नहीं थी किसी को डूबल्मेंट बिल्कुल नहीं हुई थी पिछले एलेक्शन में जो आये थे दूर जाकर सर्दी हो गर्मी हो बारिश हो उसमें जाकर बहां पर बहां पर कपड़े कुपड़े दोने के लिए जाती थी हमारे पास एक चुनोति थी जगा की कि हमारे पास दस्मे घर बनाने के लिए जगा नहीं थी जहां पर हमारे सी बी आई इंस्पेक्टर चेले राम कि बेटे से में श्वाज जी से बत की कि श्वाज जी हमारे पास दसमे घर की जगा नहीं है। और उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं राजू हम जगह का बंदबस्त करते हैं। उन्होंने अपने पिता जी से बात की। और मैं कहता हूं कि ऐसे महापुर्शों को हमारे भी आजू लग जाए कि उन्होंने सुवब बुलाया और कोट में बुलाया और दसमरले जगा जो है दसमरले जगा दसमे घर के लिए बो पंचायत को धान कर दी। हमारे पास पैसा नहीं था और शर्मा जी से जच्वाल शर्म बात देती है अब पहला काम आपका क्या हो हमारा जो पहला जो फोकस है वो हमने जो जगा ली हुई है कमिनटी हाल की ब्रादगर के लिए हमारा सबसे बड़ा फोकस उसी पे होगा कि हम एक अच्छा सा एक ब्रादगर बनाए पिएची की पाइपें डाली गई थी पिछले 20 दिनों में आपने देखा होगा कि जहां पर ट्यूबल का काम शुरू हुआ है और जल्दी ही बो पाइपें जो हैं वो इलेक्शन के बाद हमारा जो हमारी दो तिन जो काम आपको बताएं है एक कमुलेटी हाल का पीएची की पाइपों का और एक दो हमारे काम है कि हमारे गाउ वो पिषली बार हारे हुए कैंडीटेट हैं जो मेरे बारे में बड़ा गल्त परचार कर रहे एं वो आठ साल तो गयव रहे लेकिन अब लक्षिन के टाइं फिर वो मेदान में आगे हैं और मेरे खिलाफ काफी गल्द परचार कर रहे हैं और मेरे को पुरा बिश्वास है कि इस वार फिर उनको हारका सामना करना पड़ेगा